हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल फ्रेंट्स आज हम बनाएंगे गेहु के आठे के मीठे पकोड़े जिसे शादी वियाव में पूए वगारा भी कहते हैं तो वीडियो का स्टाट करते हैं दो फ्रेंट्स हमने यहां पे कटोरा लिया है मीठा पूए बनाने के ने हमने यहां पे यह गेहु का आठा लिया है यह लगबग एक सिड़ कटोरी आठा है और यहां पे हमने यह पानी लिया है जिसमें ने चीनी का गोल बना लिया है हमने इसमें चीनी गेहु के अच्छे से गोल लिया है अब हम पूए बनाना चालू करेंगे प्रे और जो हमारा चीनी गोल इसमें पाद चम्मच चीनी अड़ी थी गोल बनाने के निए तो हम दीरे दीरे देखो हातों कि शाहिता से मिलाएंगे दीरे भी इसमें चम्मच का यूज बिलकुल नहीं होगा और अब इसमें हम हमने कदडु कस करिया गरी हम यह एड़ करेंगे यह क्थबबने हैं कि इसलिये कर यह बहुते हैं कि हमारे जो मीठते पॉरसन mejores लेक zij आपके तो आपद्धे आपे पानी अापने में मीक्शर आप करेंगे अपर repairs कि नोब काए नो प्राद्थ channel के मैं फुरीआ नन्य शत ने यह आफ थार्टीर असमकrylike पतला है यह नॉर्मल है आप भी अपना नॉर्मल ही गोल त्यार करें जिसे आपके जो मीठे पकोड़े और सोफ्ट्वर ने अब हम चलते हैं इसको नेक्स्ट प्रोसेस की और फ्रैंस यहां पर हमारा जो ओल हो गरम हो चुका है अब हम यहां पर अपने जो मीठे पूह है या आप थोड़ी थोड़ी दूरी पर ढालिए ताकि आपके चिपके नहीं हम अपनी कड़ाई का कोडिंग डालेंगे अब दीरे दीरे फ्राई हो रहे है जैसे जैसे फ्राई होएंगे तो यह तो यह तो चोड़ चोड़े का उपर आजाएंगे तो मैं इनको फ्राई होने देती हूं मैक्सिमम मुझे साथ से आट मिर्ट तक इने फ्राई करने है तो मैं वेट कर तो इनके फ्राई होने का देखिए फ्रेंस यह दीरे दीरे फ्राई होने लगे है हलकल क्या सुन्वाहरा रंग आगया इनके उपर अब हम नीचे की तरफ से पलड़ दिया है ताकि यह दोनों त बाल लेंगे कडाई में से अपनी सो फ्रेंस फाइनली अमारे मीठे गुलगुले बनके तियार हो चुके है तेकि एकदम क्रिस्पी बने है मैं आपको इसको एक तोड़ के दिखा देती हूं यंदर से बिलकुल सॉफ्ट बने है देखिए असानी से टूट भी रहा है सो फ् संद कर देखिए